एक ओल टीचर को अपने स्टोरेंट के साथ प्यार हो जाता है पर इन दोनों में 30 साल का एज डिफरेंस था तो कैन की स्टोरी आगे बढ़ पाए कि यह आज के हमारी मुवी एलगी है यह 2008 की मुवी में हम देखेंगे यह बहुत ही हार्ड वाल में स्टोरी है तो अंदर इस वीडियो को जरूर देखेंगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दिजिए अब बिना किसी तरीके एकस्पलेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गारेक्टर डीविड को देखते है डीविड एक बहुत ही इंटेलिजन प्रोफेसर था और उसे एक सेपरेट टीवी शो भी दिया गया था यह बीच-बीच में रेडियो पर मुवीज और प्ले की रिव्यू भी देता है इसी तरीके से आज उसके एक इंटर्वी चल रही थी किस तरीके से रिलेशनशिप इवाल हुए है इसके बारे में उसने अपने बुक में लिखा था इसके बारे में डिसकस करते हुए कहता है कि एक ट्राइब हुआ करते थी 1900s में वहाँ पर एक दूसरे को पाने के लिए जो स्ट्रगल करना पड़ता है उस तरीके से कोई भी स्ट्रगल नहीं था उन लोग को जो चाहिए वो हमेशा वो करते रहते थे 1950s ये 60s के अगर हम बात करें तो फिल्ल होना फार्मर होना बहुत ही अच्छी बात माना चाता था अगर आपके पास ये सब है तब ही आप शादी कर सकते हो इसी टाइम में डेविट की भी शादी हो गई थी पर इसके बाद फिर से अमेरिका में नहीं वेवाई सब लोग डेट करने लगे किसी के साथ इंटिमेट होने के लिए उन्हें शादी करने की जरूरत नहीं थी इंटर्विवर ने पूछा कि जल्दी शादी करने के तुम्हें कुछ पष्टा हो है डेविड ने कहा कि अफकोस है पर इबाद हम दोनों की बीच में रहेगी यह जो हमारा सीन था यह डेविड के कैरेक्टर को अच्छी तरीक से इस्टैबलिश कर देता है तो किसी भी एक जगा बस टग नहीं रहना चाहता है यही रीजन था उसका डिवास भी हो चुका है वो हमसे कहता है कि ओल लेज के एक बहुत ही अचीब बात होती है यह अचानक से आजाता है और आप कभी रियलाइज भी नहीं करती है अंदर से तो आप यहंगी फिल करती हो वो फिर अपनी स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है उसने का कौन सेल हमेरी स्टूरंट थी बाकि स्टूरंट मैंसे वो बहुत ही अलग लगती थी वो इस तरीकी से ड्रेस करती थी जैसे किसी lawyer firm में वो काम करती हो हमेशा beautiful लड़किया और मैं कभी भी दूर नहीं रह पाया college के बहुत strict rule थे कि कोई भी student और professor में कुछ भी होना नहीं चाहिए या किसी तरीकी से case create नहीं होनी चाहिए इस पर डेविड ने अलग solution निकाला था जब उसकी class graduate होती है तो उनके लोग party रखता है यहाँ आपर उसे जोबी लड़की अच्छी लगती है उसे अप्रोच करता है कंसुला की class खतम होने के बाद भी वो इसे type की party रखता है डेविड के घर में काफका का लेटर था यह देखकर कंसुला बहुत ही surprise होगी इस पर बाते करने लगते हैं कंसुला ने डेविड के घर में पियानो देखा था तो बुछती हैं क्या तुम play करते हो डेविड कहता है प्लीज मुझे सब के सामने play करने के लिए मत बोलना वो बहुत जादा डर जाता है डेविड ने कहा कि तुम्हारी personality बहुत जादा अलग है यह बहुत ही powerful vibes देती है कंसुला ने कहा कि शायद मेरे father से मुझे मिलते है डेविड उसके बारे में और भी जान लेता है कंसुला कहती है कि पहले मैं law firm में काम करती थी पर मेरे parents जाते थे कि overseas जाकर मैं अच्छी सी education करूँ तो इसी वज़े से मैं आई हुई हूँ अलग-अलग philosophy music इन सारी चीज़ों पर बात करते है डेविड को कंसुला बहुत ही अच्छी लगी थी वो इस वज़े से सारी बाते उसकी सुन भी लेता है finally डेविड ने उसे पूछ लिया एक play होने वाला है क्या तुम वहां मेरे साथ चल सकती हो कंसुला भी इसके लिए उसे हा कहती है अब next scene में कंसुला के बारे में डेविड और उसका फ्रेंड जॉज ये दोनों बात कर रहे थे जॉज को ऐस सब बहुत ही अजीब लगता है तुम उसके साथ play देखने के लिए जाओगे तुम दोनों के बीच में कुछ भी हो नहीं सकता अगर तुमें सिर्फ intimacy की relationship चाहिए तो उसमें इस सब चीज़े मट डालो डेविड को कंसुला बहुत ही पसंद आई थी और इन सारी चीजों को इगनोर करता है आज रात हम डेविड को कैरोलिन के साथ intimate होता देखते है कैरोलिन उसके age की है वो एक business man है तो कभी भी city में नहीं रहती जब यो यहाती है तो डेविड के साथ ही होती है यह पिछले बहुत सालों से एक दुसरे को जानते है यह दोनों जब intimate हुए तब डेविड को अपने बेटे का call आया था डेविड उसका call उठाता नहीं क्योंकि उसका बेटा हमेशा उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है जैसे गया है पता है यह देविड का डिवास हो चुका है बहुत यंग एज में अपनी बीबी और बच्चों को छोड़ कर हो चला गया था वो अपने बेटे से relationship तो maintain करना चाहता है पर उसका बेटा हमेशा उस पर ज़्यादा ही गुस्सा होता है नेकसिन में कंसुला और डेविड प्ले पर गए डेविड कहता है कि हम किसी और प्लेस पर चल सकते है कंसुला ने का यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग है उसे इतने ज़्यादा लोग पसंद नहीं डेविड कहता है तुम मेरे घर आ सकती हो कंसुला गया थी कि मुझे प्रॉमिस करो अगर मैं तुमारी घर आई तो तुम मेरे लिए पियानो बजाओगे डेविड भी ये बात मान लेता है कंसुला को डेविड के टैलेंट बहुत ही अच्छा लगा था डेविड को फोटोग्राफिक आभी शोक है तो इसने अपने फोटोस भी उसे दिखाया इनी सब बातो बातों में एक दुसरे करीव आ गए थे इसी मीटिंग के बारे में नेक्स सीन में डेविड और उसका फ्रेंड जॉज ये दोनों बात करे थे जॉज इन सारी बातों से बहुत ही सप्राइस था गयता है तुम दोनों में कुछ भी होने नहीं वाला वो फिर से कभी भी तुम्हें कॉल भी नहीं करेगी वो सिर्फ तुम्हें एक यंग एज का experience समझेगी पर डेविड कहता है कि वो फिर से मेरे पास आई थी मदलब उस रात के बाद इन दोनों ने अपने relationship को continue किया था डेविड ने कंसुला से का मैंने पूरी लाइफ में तुमसे beautiful लेट की कभी भी नहीं देखी कंसुला डेविड से बूचती है कि तुम्हारे कितने affairs थे डेविड ने कहा कि 40-50 होंगे पर count कोन कर रहा है वो कंसुला से बूचता है उसने कहा कि आज तक 5 boyfriend थे इस बात से डेविड jealous हो गया था वो realize करता है कि वो कंसुला को कभी भी अपने खुद के लिए बानी सकता इस बात की वज़े से वो बहुती ज़ादा insecure हो गया था उसे पता था कोई ना कोई यंग आदमी आएगा और कंसुला को उससे दूर चुरा कर लेकर जाएगा वो कंसुला को हमेशा अपने पास जाता था जोर्ज उसे समझाता है कि तुम्हें उसे छोड़ना पड़ेगा आज ना कल वो तुम्हें छोड़ कर चली जाएगी तो आज ही अगर तुम move on करना start करोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा अब इसी ब्रेक अप के बारे में बात करने के लिए डेविड कंसुला के साथ एक बीच पर गया हुआ था कंसुला गय थी है मेरे प्रांस हमेशा से चाहते थे क्यों अलग-अलग प्लेसेस पर घुमने के लिए जाए पर पूरी लाइफ में वो एक कभी भी कर नहीं पाए मैं इसी लाइफ नहीं जीना चाहती है अलग-अलग प्लेसेस पर जाना चाहती है अब डेविड को बात तो करनी थी ब्रेक अप की पर उसने का क्यों ना हम दोनों खुमे हम बहुत सारी जगा पर जा सकते है एक दिन कंसुला ने डेविड से का कल हम दोनों मिल नहीं सकते है कल मेरा ब्रदर आने वाला है उसके साथ ही पूरा दिन में स्पेंट करूंगे डेविड पुछता है क्या सर्चमुश में तुम्हारा ब्रदर ही है कंसुला ने उसे बहुत ही घटिया लोग दिया कि वो इस तरीके से कैसे सोच सकता है डेविड सेज्योशन को समा लेता है और कहता है मैं सिब जोक कर रहा था पर यह जोक नहीं था वो पूरे दिन सिर्फ कंसुला के बारे में सोच रहा था उसे लगता है को किसी और के साथ है गंसुला जहाँ पर जाने वाली थी रात में वो वही पर पहुँच गया वो पुछती कि तुम यहाँ कर क्या रहे हो डेविड ने कहा कि मेरे फ्रेंड से मिलने के लिए में नेबर हुड में आया हुआ था गंसुला कहती है यह सारी चीज़ नहीं चलेगी यह दोनों की इस पर फाइट हो गए अगले दिन यह दोनों एक रेश्टराण में मिलते है गंसुला कहती है हम दोनों के बारे में मैं सोच रही थी उसे डेविड को तो जाने देना चाहिए पर यह बात तो नहीं कर सकती उसे बुछती है हम दोनों में तुम्हें क्या फ्यूचर लगता है डेविड ने कहा कि मैं फ्यूचर के बारे में सोच कर डरने लग है हूँ हम दोनों में 30 साल का एज डिफरेंस है कंसुला केती है मुझे इस बात से कुछ भी फरग नहीं बढ़ता मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ इस बात से दोनों बहुत ही खुश थे डेविड हमेश आपने आप पर डाउट करता है कि कंसुला उसके साथ क्यू है वो खुद यंग नहीं कि कंसुला उसके बॉड़ी के लिए उसके साथ हो अभी भी उसने कैरोलिन के साथ अपने रिलेशनशिप को कंटिनू रखाया उसे लगता है कि जब वो यंग था तब से कैरोलिन उसे जान दिये एक दूसरे के बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स है तो उसे वो जाने नहीं दे सकता कैरोलिन उसके लिए एक बहुत ही अच्छी सेफटी है एक दिन जब कैरोलिन और डिविड इंटिमेट हुए तो कैरोलिन को कंसुला का टैमपॉन मिल जाता है इस बात से वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो गई वो डिविड से बुछती है कि ये क्या है हम दोनों में जो भी है ये बहुत ही परफेक्ट है पर इसके बदले में मैंने सिर्फ तुम से एक ही बात मांग गिए कि तुम मुझसे ओनेस रहो वो डिविड पर बहुत ज़ादा गुस्सा थी पर डिविड कहता है कि प्लीज मेरी बात सुन लो मेरा एक फ्रेंड है जिसकी मैरेज हो जुकी है उसका अफेर था तो एक लड़की को लेकर वो आया हुआ था कैरोलीन भी उसके बात मान जाती है नेकसें में देखते है कि डेविड और कंसुला या अलग अलग प्लेसेस पर घूम रहे थे वो उसकी बहुत सारी फोटोज लेता है वो सोते वग ड्रूग करती है फिर भी डेविड को बहुत अच्छा लगता है इन सारी बातों को देखकर जॉज ने उसे का कि ब्यूटीफुल लड़की की ही प्रॉल्लम है कि तुम उसे सही तरह के से जान नहीं सकते है उसकी ब्यूटी की वज़े से वो तुमारे लिए इन्वीजिबल होती है एक दिन कंसुला ने डेविड के फ्रेंड को किसी और इन दोनों को एक दुसरे को डेट करते हैं इतने सारे दिन हो चुके है पर फिर भी डेविड कोई भी कमिट्मेंट नहीं दिखाता तो कंसुला उसे कहती है कि मेरी एक पार्टी है जहाँ पर तुम मेरी फैमिली से मिल सकते हो यह उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर ट्रैफिक में फसा हुआ हूँ आज मैं आ नहीं सकता इस बात से हो बहुत ही ज़्यादा अपसेट होगे कंसुला ने उसके घर पर एक मैसेज छोड़ा कहता है तुम लोगों के सामने बहुत ही वाइस लगते हो अलग-अलग इंपॉर्टन चीजों के बार में बात करते हो जब मैंने एक पार्टी रखी जो मेरे लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टन थी तुम्हारा मेरे पैरेंस से मिलना बहुत ही इंपॉर्टन था तो तुम वहाँ पर आये नहीं आखिर मुझे समझ में नहीं आता यह तुमसे प्यार करती क्यों हूँ उसे फोन पर ही ब्र उसका अफेर चल रहा था उस्सों बहुत ज़्यादा प्यार करता है डेविड ने कहा कि कुछ भी हो जाए अपनी वाइफ को कुछ भी मत बताना उसके बेटे ने अल्रेडी अपनी वाइफ को बता दिया था जिसके साथ वाफेर कर रहा है उसके पैरेंस को भी मिलने जाने वाला था डेविड कहता है कि तुम्हारी सिचुएशन तो बहुत ही अलग है मुझे पता था कि मैं मैरेज में टिक नहीं सकता इसी वज़े से डिगनिटी से मैंने डिवॉस ले लिया था उसका बेटा कहता है कि आपका लॉजिक बहुत ही घटिया है डेविड नो से क्लेर किय कहा कि तुम्हारे पास एक ही फादर है मैं तुम्हारे साथ रिलेशनशिप मिंटेन करना चाहता हूँ तुम्हें भी इसके लिए कुछ effort करने चाहिए कंसुला के जाने के बाद डेविड बहुत ही अपसेट था तो उसका फ्रेंड उसके पास है उसे अपने हाथों से खिला तुम्हें मूँआन करना चाहिए डेविड के फ्रेंड को आवार्ड मिलने वाला था तो कहता है तुम मेरे लिए इंट्रोडक्शन करना डेविड भी इसके लिए मान जाता है डेविड ने उसका इंट्रोडक्शन किया डेविड का फ्रेंड स्टेज पर खड़ा हुआ कैरोलाइन और डेवीड दोने एक साथ थे, डेवीड एक बात रियलाइस करता है, कहता है, हम हमारी लाइफ बहुत ही अजीब तरी किसे जीते आए, हमेशा एक राइट पार्टनर को ढूनते आए, 15 साल पहले तुम प्रेगनन थी, पर वो रिलेशन्शिप भी तुमें बहुत गलत लगी थी, ऐसे हमारे लाइफ में कभी भी राइट पार्टनर आया ही नहीं, वो कैरोलाइन को कंसुला के बारे में ओनेसली बता देता है, कैरोलाइन कहती है, मैं भी अपनी लाइफ में बहुत ही अकेली हूँ, कभी-कभी मुझे इंटिमेट होने के लिए पेग करना पड़ता है, पूरी लाइफ उसने अकेली गुजारी है, पर रुग एती है, बहुत सारे कपल्स होते हैं, जिस तरीके से हम बात करे हैं, वो अपनी पूरी लाइफ में कभी भी कर नहीं पाते हैं, अडलीस हम दोनों में एक ओनेस्टी है, एक फ्रेंडशीप है, जो हमने आ मैसेश को टाल दिया, वो डर रहा था, कंसुला की लाइफ में क्या चल रहा होगा, एक दिन वो डारेक्ली उसे कॉल करती है, और कहती है, तुमारे घर के बाहर ही हूँ, देविड ने उसे अंदर बोलाया, एक दूसरे को हग करते हैं, कंसुला के हेल शॉट हो चुके थे, डेविड की बुचने पर वो कहती है, कि मैं खुद ही इसे काट रही हूँ, इसके जाने पर फिर मुझे दुख नहीं होगा, उसे पता चला था कि उसे ब्रेस्ट कैंसर है, डेविड को एब बात सुनकर बहुत ही जादा बुरा लगता है, वो रोने लग गया, कंसुला कहती कि तुम मुझे हमेशा beautiful समझते थे, अब मेरा यह जो हाल है, तो मुझे तुम से भी old लग रहा है, डेविड कहता है कि प्लीज मुझे एक बात promise करो, जब भी रात में तुम्हें कुछ भी गलत लगे, या तुम्हें किसी से बात करनी हो, प्लीज मुझे call कर लेना, कंसुला ने भी promise किया, उसे लगता है कि अपने life का उसने बहुत सारा time बरबात कर दिया, सोने में, relationship में, एक दूसरे से जगरने में, वो कहती है, जितना तुम ने मुझे से प्यार किया था, उतना कोई भी नहीं कर सकता, अब मेरी beauty मिटने से पहले, प्लीज मेरी कुछ pictures निकालो, डेविड ने भी उसकी बहुत beautiful से pictures ले, एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा time spent करते है, डेविड कंसुला के साथ hospital में रहना चाता था, उसे हर step पर support करना चाता था, पर कंसुला कहती है, मुझे से ज़्यादा तुम डरे हुए, प्लीज इन सब से तुम मत कुजरो, कंसुला का operation होने के बाद, वो डेविड को अपने पास बुलाती है, कंसुला कहती है कि मेरे breast card दे गया है, क्या मैं तुम्हें अभी भी beautiful लगती हो, डेविड कहता है कि एक लड़की आश्री के expert थी, उसने भी अपना operation करवा लिया था, उसके बाद वो सबसे best हो के, वो powerful ब प्यार में थी, अब इनके पास जो भी time बजा था, ये दोनों एक साथ ही spend करते हैं, अब life में आगे क्या होगा, इन दोनों को नहीं पता, पर इन्हें एक साथ रहना है, इस पर ये दोनों firm है, इसे के साथ इस movie के बहुती beautiful सी ending हो जाती है, अगर आपको वीडियो चलागा, तो प्लीज इसे like कर दीजेगा, वे बहुत सारी movies लेकर आते रहते हो, तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे, और bell notification icon दोने मत भुलिएगा, हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ, तब तक लिए thank you, और आप अपने आपका खैल रखे,